हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम एक पीसी रेडी कर रहे हैं जिसमें Intel Core i5 11th generation का प्रोसेसर, MSI का H510 motherboard, 16 GB DDR4 RAM 3200 megahertz की, 256 GB की NVMe SSD और साथ ही साथ उसमें रहेगी 1 TB की हार्ड डिस्क। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये MSI का motherboard है जिसका मॉडल नंबर है H510M-a Pro। इसको H510 motherboard भी कहते हैं MSI का। दोस्तों ये गेमिंग PC के लिए 800 गीगाबाइट के बाद सबसे ज़्यादा बिकने वाला motherboard है। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं हम और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या पार्ट्स निकल रहे हैं। दोस्तों ये motherboard हमारा 11th generation को, 10th generation को, दोनों को सपोर्ट करता है। आप देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा motherboard है जो कि ये रहा MSI का motherboard. और देखते हैं हम इस बोर्ड में से क्या क्या निकला है। आप देखेंगे दोस्तों ये हमारी बैक पट्टी है जो कि हमारी कैबिनेट में पीछे कसी जाएगी। ये साटा डाटा केबल है जो कि इसमें से दो साटा डाटा केबल निकली है। साथ में दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये स्क्रू हैं, शायद ये हमारी जो NVMe hard disk है उसको कसने के लिए है। और ये हमारा मैनुअल है। आप इस मैनुअल को पढ़ करके भी हमारा जो motherboard का इंस्टॉलेशन है या CPU fan का इंस्टॉलेशन है, ये सारी चीज़ें यहाँ से भी देखकर आप कर सकते हैं। और बाकी जैसा कि मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, आप उस हिसाब से भी इसको कर सकते हैं। तो इसको तो अलग करते हैं अपन। साथ में देखेंगे दोस्तों ये हमारी ड्राइवर CD है। ये हमारे motherboard के जो भी ड्राइवर्स हैं, जो भी हमारे सॉफ्टवेयर वगैरह हैं, उसको इंस्टॉल करने के काम में आती है। तो दोस्तों ये तो रहा हमारा motherboard. तो दोस्तों हम अपने motherboard को इस पॉलीथीन से बाहर निकालते हैं। तो आप देखेंगे ये हमारा जो motherboard है पॉलीथीन से बाहर आ गया है। आप देखेंगे दोस्तों हमारी जो MSI के बोर्ड है इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बेटर है, इसमें दिख रही है, जो कि आप देख सकते हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह, जो इसके कंपोनेंट वगैरह हैं वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के लगे हुए हैं। तो आप देखेंगे दोस्तों ये हमारा motherboard है। और दोस्तों इस motherboard की पूरी डिटेल की मैंने एक वीडियो बना करके अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ हूँ, जिसमें मैंने इसके पूरे कनेक्टर वगैरह, कहाँ पे प्रोसेसर है, कहाँ पे रैम लगेगी, कौन से कनेक्टर वगैरह इसमें यूज़ हो रहे हैं, कितने जीबी की रैम इसमें सपोर्ट करेगी, DDR4 RAM है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ है, इसमें कनेक्टर कौन कौन से लगे हैं, ये सारी जानकारी मैं इसके पहले वाली वीडियोस में आपको दे चुका हूँ। आप वहाँ पे जा कर के भी वीडियोस को देख सकते हैं और पूरा इस बोर्ड की कॉन्फ़िगरेशन, कनेक्टर वगैरह, इन सारी चीज़ों की जानकारी आप वहाँ से ले सकते हैं। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं दोस्तों। और इसमें मैंने काफ़ी डिटेल्स में आपको सारी चीज़ें बताया हूँ, तो ये थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आप अपने घर में आराम से पीसी को इंस्टॉल वगैरह कर सकते हैं।
तो आइए दोस्तों, अब हम अपने प्रोसेसर को देखते हैं। प्रोसेसर के अनबॉक्सिंग वगैरह करके इसमें अटैच करके आपको दिखाते हैं।
दोस्तों ये हमारे i5 का प्रोसेसर है जो कि 11 जनरेशन सपोर्टेड है। ये i5 का 11400 सीरीज़ का प्रोसेसर है। इसमें दोस्तों हमें ग्राफिक कार्ड लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो i5 का 11400G processor आता है उसमें हमको ग्राफिक कार्ड लगाने की ज़रूरत पड़ती है। तो आइए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ये आप देखेंगे इसमें से एक हमारा मैनुअल निकल रहा है और ये स्टिकर है। इस स्टिकर को हम कैबिनेट में आगे पेस्ट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं ये हमारा प्रोसेसर है जो कि कोर i5 11400 series का शो कर रहा है। और साथ ही दोस्तों ये हमारा फ़ैन है। इसका फ़ैन की क्वालिटी काफ़ी शानदार है दोस्तों। इसमें बीच में कॉपर की प्लेटेड है। ये पूरा कॉपर का एक इसमें गिट्टा लगा रहता है जो कि शुरुआत से यहाँ तक रहता है। माने इसके फ़ैन की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बेहतर है, आप देख सकते हैं।
तो आइए दोस्तों, अब हम अपने इस प्रोसेसर को और फ़ैन को इसमें motherboard में अटैच करते हैं। तो दोस्तों आप ये देखेंगे हमारा motherboard है जिसमें हमारा जो प्रोसेसर को कनेक्ट करना है वो यहाँ पे कनेक्ट होगा। तो प्रोसेसर को कनेक्ट करने के पहले हम इस कैप को अलग करेंगे। दोस्तों इस कैप को बहुत सावधानी से आपको अलग करना है क्योंकि ये कैप हमारी पिनों के प्रोटेक्शन के लिए होती है। किसी भी काम को करते समय, कैप को अलग करते समय या प्रोसेसर को लगाते समय पिनें डैमेज नहीं होनी चाहिए। दोस्तों अगर ये पिनें डैमेज होंगी तो हमारा बोर्ड वारंटी के बाहर चला जाएगा। ये बात मैंने हमेशा बताया हूँ, अपनी हर वीडियोस में आपको इस चीज़ से अवगत कराया हूँ। तो आप प्लीज़ प्रोसेसर लगाते समय काफ़ी केयरफुली प्रोसेसर को इंस्टॉल करें ताकि कोई भी पिन डैमेज ना हो। आप देखेंगे दोस्तों ये हमारा प्रोसेसर है। इस प्रोसेसर में आप देखेंगे ये कट साइन बने हुए हैं, जो कि ये कट साइन हर प्रोसेसर में बना रहता है, बस थोड़ी सा आगे पीछे रहते हैं और ये कट साइन दोनों साइड बने रहेंगे। आप देख सकते हैं जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में। आपको इस कट साइन का बहुत ध्यान रखना है क्योंकि इसी टाइप का लीवर आपके यहाँ पे बना रहेगा, मतलब जैसा अपना सॉकेट रहेगा motherboard का, उसी सॉकेट पे दोस्तों ये थोड़ी सा एक लॉक बने रहते हैं। हमें अपने प्रोसेसर को उन्हीं लॉकों में फंसाना है और ध्यान रखें कि प्रोसेसर लगाते समय थोड़ी सावधानी बरतें। अब बस हमको इस कैप को वापस लगा देना है जो हमारा ये है कैप प्रोसेसर की, और ये लीवर को वापस उसी जगह पे सेट कर देना है। दोस्तों ये काम आप बहुत ही ज़्यादा सावधानी से करें ताकि किसी भी प्रकार का नुकसान हमारा ना हो। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे हमारा फ़ैन की बारी आती है, जो कि हम फ़ैन यहाँ पे इंस्टॉल करने वाले हैं। आप देखेंगे हमारा प्रोसेसर फ़ैन है जो कि प्रोसेसर के डिब्बे के साथ हमको मिला था। तो दोस्तों ये देखेंगे आपको जो भी हमारा फ़ैन अटैच करना है, इसमें जो ये टांगे हैं, ये हमारे प्रोसेसर फ़ैन की टांगे कहलाती हैं, या हम उसको स्टैंड कह सकते हैं। ये जो motherboard में चारों पॉइंट दिख रहे हैं, जो चारों होल्स दिख रहे हैं, उनमें हमें इन टांगों को सेट करना है। तो दोस्तों आप देखेंगे जैसा कि मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ, आप उसी हिसाब से इसको यहाँ पर सेट करेंगे। आप देखेंगे ये हमारा चारों पॉइंट आ गए हैं। आप यहाँ पे दोस्तों जो ये पॉइंट देख रहे हैं, ये हमारे प्रोसेसर फ़ैन के पॉइंट हैं। बस आप ये ज़रूर अच्छे से देख लें कि ये चारों के चारों पॉइंट इस तरह अच्छे से निकल आए हैं। जब ये इस तरह अच्छे से निकल आए उसके बाद ही आपको इसको पुश करना है। दोस्तों हमेशा जो भी आप फ़ैन के स्टैंड को लगाएंगे वो सब क्रॉस में लगाएंगे, कभी भी आप सीक्वेंस में नहीं लगाएंगे, नहीं तो स्टैंड टूटने का डर रहता है। तो स्टैंड हो चाहे हमारे motherboard के स्क्रू हो चाहे किसी भी चीज़ को हो, उसको कोशिश करें कि हमेशा आप क्रॉस में ही उसको अटैच करें। तो दोस्तों ये हमारा हो गया, ये हमारा कनेक्टर है। इस कनेक्टर को हम CPU fan वाले सॉकेट में लगा देंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा कनेक्ट हो चुका है CPU fan proper तरीके से। अब हम दोस्तों इसमें हमारी जो रैम है जो कि 16 GB की है क्रूशियल की, उस रैम को हम इसमें इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों ये क्रूशियल की रैम है जो कि 16 GB की है, 3200 मेगाहर्ट्ज़ की है। और क्रूशियल भी एक बहुत अच्छा ब्रांड है दोस्तों हमारे डेस्कटॉप और लैपटॉप के मार्केट में। हमारी जो भी रैम्स वगैरह है, हार्ड डिस्क वगैरह है, SSD वगैरह है, क्रूशियल की भी अच्छी कंपनियों की आती हैं। तो आप ये देख सकते हैं हमारा, हम इसको अनबॉक्स करते हैं। आप देखेंगे इसकी भी पैकिंग इनने बहुत अच्छी दिए हुए हैं। तो दोस्तों रैम बाहर आ चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम इस रैम को अपने motherboard में इंस्टॉल करके आपको बताते हैं और रैम को लगाते समय क्या सावधानी रखना ये भी अवश्य देखें। तो आप देखें दोस्तों ये रैम में हमारे एक कट साइन बना हुआ है और सेम कट साइन हमारे motherboard में भी बीच में बना हुआ रहता है। तो हमको सिर्फ उस कट साइन से motherboard के कट साइन को मिला करके ही लगाना है और रैम को लगाने के बाद हल्का सा पुश बस कर दें। तो दोस्तों ये हमारे motherboard में प्रोसेसर और रैम दोनों चीज़ इंस्टॉल हो चुकी है। अब इसके बाद आता है दोस्तों नंबर हमारे NVMe का, जो कि हमारी ये 512 GB की EVM की NVMe है। ये भी हमारे एक SSD का अपग्रेडेड वर्जन कहलाता है जो NVMe कहलाती है। SSD दो टाइप की है दोस्तों, एक हमारी साटा और एक हमारी NVMe। तो NVMe on board होने के कारण काफ़ी अच्छी स्पीड देता है और साटा SSD उसमें पावर कनेक्टर वगैरह लगता है तो उसकी स्पीड NVMe से थोड़ी सी कम रहती है। सिर्फ यही डिफरेंस है दोनों में। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, आप देखेंगे ये हमारी साटा SSD है और जो EVM की है वो हमारी NVMe है। साटा SSD दोस्तों हमारे इसमें कनेक्ट होती है जो कि हमारे साटा कनेक्टर होते हैं उनमें, और NVMe जो है हमारी वो ऑन बोर्ड कनेक्ट होती है। तो कोशिश करें अगर NVMe है तो NVMe का ही उपयोग करें।
दोस्तों हमें NVMe को कनेक्ट करने पहले इस motherboard में जो हमारे स्क्रू निकले रहे बॉक्स में, उस स्क्रू को इसमें इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम ये इन स्क्रूओं को बाहर निकाल लेते हैं और आपको बताता हूँ कि इसे कैसे हमें कनेक्ट करना है। आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें दो पॉइंट हैं। एक हमारा बेस है जो कि मेरे हाथ में है। हमारे जहाँ पे भी SSD का एंडिंग पॉइंट आएगा आपको वो बेस वहाँ पर इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने का मतलब है दोस्तों आपको वहाँ पे उसको अच्छे तरीके से कसना है। तो आप देख सकते हैं जैसे कि मैं इसको कस रहा हूँ। दोस्तों एक बार इसमें पॉइंट बना रहता है पिंचिस से या पेंचकस से भी कसने का, तो आप थोड़ी सा उससे भी कस लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो मैं इसको अपने एक टूल्स के थ्रू इसको थोड़ी सा अच्छे तरीके से, प्रॉपर तरीके से इसको कस लेता हूँ। अब आप देखेंगे दोस्तों, अब हम अपने SSD install करेंगे। तो जो हमारे SSD का कट साइन है वो हमारे सॉकेट के कट साइन में लगा करके सिर्फ हल्का सा इसको पुश करना है। तो कभी भी जब भी आप NVMe को लगाते हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आपको उस NVMe को पलटा के या उल्टा करके नहीं लगाना है। आप जब भी इसे इंस्टॉल करेंगे बस सीधा आपको यहाँ पर रख करके इसको हल्का सा पुश कर देना है। और जो हमारा बेस हमने कसे हैं तो जो अभी स्क्रू इसमें निकला रहा उस स्क्रू को वहाँ पर कस देंगे ताकि हमारी NVMe SSD ना हिले ना डुले और हमारा डेटा और हमारी विंडो वगैरह करप्ट ना हो। तो दोस्तों ये हमारा फ़ैन, रैम और SSD तीनों चीज़ें कनेक्ट हो चुकी हैं। अब हम इसको हमारे कैबिनेट में इंस्टॉल करके आपको आगे की प्रोसेस बताते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो दोस्तों तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब देखें दोस्तों, ये हमारा कैबिनेट है जेब्रॉनिक का। इस कैबिनेट में हम इस पूरे आइटमों को इंस्टॉल करेंगे। तो दोस्तों जो हमारे ये कैबिनेट वगैरह आते हैं ये जेब्रॉनिक के, इंटेक्स के और भी कई कंपनियों के आते हैं। तो आप अपनी सुविधा अनुसार जो भी कैबिनेट चाहिए, लगभग 1000-1200 रुपये के रेट पे आते हैं ये कैबिनेट, आप उन्हें परचेस कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा कैबिनेट है। अब हम इस कैबिनेट को साइड पैनल को ओपन करके आपको इसमें पूरे कंपोनेंटों को कैसे इंस्टॉल करना है और उनको लगाते समय क्या क्या सावधानियां रखना है, ये सारी चीज़ें हम आपको बताने वाले हैं। आप देखेंगे दोस्तों हमारे कैबिनेट ओपन हो गया है। इस कैबिनेट के साथ दोस्तों स्क्रू आते हैं, जिसमें हमारे सप्लाई के स्क्रू, motherboard को कसने के स्क्रू, साथ में हार्ड डिस्क वगैरह के, राइटर वगैरह के भी स्क्रू इसमें पूरे सेट आते हैं। तो हम इन स्क्रूओं को से ही यहाँ पे इंस्टॉल करेंगे। पहले बेस कसेंगे जो कि स्टील के स्क्रू होते हैं और फिर बाकी का कंपोनेंट कसेंगे। ये हमारे इसके फ्रंट पैनल कनेक्शन, USB और ऑडियो के कनेक्टर हैं जो कि हमारे फ्रंट पैनल कनेक्टर कहलाते हैं। दोस्तों ये हमारी सप्लाई है जो कि जेब्रॉनिक की है और ये चार स्क्रूओं के थ्रू कसी जाती है, जो कि आप मैं जैसा कि दिखा रहा हूँ आपको इसी हिसाब से इस सप्लाई को यहाँ पर पीछे साइड सेट करना है। तो दोस्तों ये हमारी सप्लाई सेट हो रही है।
सप्लाई को सेट करने के बाद दोस्तों हम इसमें पहले motherboard की पट्टी लगाएंगे, जो कि हमारे बोर्ड के साथ निकली थी, अगर आपको ध्यान हो तो, जो हमारी बैक पट्टी कहलाती है, वो उस पट्टी को हम पहले इसमें इंस्टॉल करेंगे। तो आप देखेंगे दोस्तों ये हम इसमें बैक पट्टी को इंस्टॉल कर रहे हैं और बैक पट्टी को इंस्टॉल करने के बाद हम इसमें अपने बेस वगैरह के स्क्रू लगा के motherboard को सेट करेंगे। तो दोस्तों बेस पट्टी लगाते समय ध्यान दें कि जो पट्टी हमारी लग रही है उसमें कीबोर्ड माउस के कनेक्शन वगैरह सब ऊपर साइड हों, मतलब जैसा हमारा motherboard दिया है उसी हिसाब से बैक पट्टी यहाँ पे हमें सेट करना है। उल्टी बैक पट्टी सेट कर देंगे तो हमारा motherboard सेट नहीं होगा। यह हम इसके बेस वाले स्क्रू कस रहे हैं, जो कि हमारे पीतल के स्क्रू आते हैं, मतलब पीतल की बेस आती है। इसको कसने के बाद हम इसी के ऊपर अपने motherboard को सेट करते हैं। तो इसको कस के आप थोड़ी सा पिंचेस वगैरह से भी इसको टाइट कर लें, ताकि ये motherboard कभी अगर खुलना पड़े तो उसके साथ ये ढीले होके खुले ना। तो आप वीडियो में बताए अनुसार इस टाइप से सारी चीज़ों को सेट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे अपने motherboard को सेट करने वाले हैं। motherboard में भी दोस्तों 6 पॉइंट बने हुए हैं स्क्रू को कसने के, और हमारा MSI का बोर्ड थोड़ी सा बड़ा बोर्ड है, इस वजह से हम इसमें पूरे स्क्रूओं के पॉइंटों पे स्क्रू को कसेंगे। इसलिए हमने कैबिनेट पे भी अपने 6 जगह पे बेस को लगा के रेडी किए हैं। तो दोस्तों जहाँ जहाँ पे motherboard में स्क्रू कसने के पॉइंट रहते हैं वहाँ पे ज़रूर उसको कसें, ताकि बोर्ड ना ढीला हो, ना ही तो उसमें कोई सा भी कंपोनेंट निकालते और लगाते समय कुछ भी ब्रेक हो या जर्क टाइप की पड़े। तो इन स्क्रूओं को लगाते समय ज़रूर ध्यान रखें कि प्रॉपर तरीके से हमें उन स्क्रूओं को सेट करना है। दोस्तों ये तो छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, मगर ध्यान देने वाली चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ 4 स्क्रू कस के बाकी की चीज़ें छोड़ दें। इस वजह से आप जब भी लगाएं तो पूरे प्रॉपर तरीके से कनेक्ट करें। अब ये हमारी पावर सप्लाई है, जो कि 24 पिन की पावर सप्लाई है। आप इस पावर सप्लाई को यहाँ पे इसको कनेक्ट करेंगे। हमें लॉक का ध्यान रखते हुए दोस्तों इस पावर सप्लाई को लगाना रहता है। ये तो हमारी 24 पिन की सप्लाई हो गई है, ये हमारी 12 पिन की सप्लाई है। दोस्तों यहाँ पे हमारे motherboard में एडिशनल सप्लाई भी मिलती है, लेकिन अभी हमारे पास सिर्फ 12 वोल्ट सप्लाई है तो हम सिर्फ उसको बस लगा रहे हैं। और ये हमारे साटा के कनेक्टर वगैरह हैं। अगर हम इसमें दूसरी सप्लाई वगैरह इंस्टॉल करेंगे तो ये कनेक्टर हमारे इंस्टॉल होंगे। अभी हम इस केबल को यहीं रखते हैं, बाद में उसको सेट कर देंगे अच्छे से। और दोस्तों ये हमारे फ्रंट पैनल कनेक्शन है, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, ये हमारे ऑडियो और USB के कनेक्शन हैं। तो दोस्तों motherboard में हमारे जो भी कनेक्टर रहते हैं वहाँ पे लिखा हुआ रहता है कि कौन सा कनेक्टर किस चीज़ का है। तो इसमें भी आप थोड़ी सा पिन, जैसे एक पिन इसमें ब्लॉक है, एक तरफी 4 एक तरफी 5 है, तो आप उसको देख करके ही इन कनेक्टरों को इंस्टॉल करें। अगर आप उल्टे कनेक्टर लगाएंगे तो पिन डैमेज हो सकती है। इसी प्रकार आप ऑडियो में देखेंगे कि चौथे नंबर का एक कनेक्टर ऑफ है, तो आप उसको भी अच्छे से देख लें, मिला लें, उसके बाद ही उसको इंस्टॉल करें, ताकि अगर गलत कनेक्टर लगाएंगे तो दोस्तों पिन डैमेज हो सकती है और पिन वगैरह डैमेज होने की कंडीशन में भी हमारा motherboard वारंटी से बाहर हो जाता है। तो इन चीज़ों का थोड़ी सा विशेष ध्यान दें। अब हम इसमें हमारा फ्रंट पैनल कनेक्शन करेंगे, जो कि हमारे स्विच वगैरह के कनेक्शन कहलाते हैं। इसमें दो सॉकेट बने हुए दोस्तों, लेकिन हमारे इस वाले सॉकेट में लिखा है फ्रंट पैनल कनेक्शन, तो हम उसको वहीं पे लगाएंगे। यह हमारा पावर स्विच है। पावर स्विच जो दोस्तों 4 पॉइंट होते हैं, उनमें से 2 पॉइंट पावर स्विच के होते हैं। पावर स्विच के जस्ट पीछे हमारे जो 5 पिन वाले सॉकेट होते हैं, उनमें से पावर स्विच के पीछे वाले कनेक्टर रीसेट के कहलाते हैं। रीसेट के जस्ट बाजू में हमारा हार्ड डिस्क LED होता है और हार्ड डिस्क LED के ऊपर साइड हमारा पावर LED का कनेक्टर होता है। दोस्तों ये कनेक्शन मैं पहले भी अपनी वीडियोस में बहुत डिटेल्स में बता चुका हूँ और अभी भी आपको बता रहा हूँ कि इसमें 4 और 5 पिनें रहती हैं। तो जो 4 पिने वाली कनेक्शन है उनमें 2 पिनें हमारी पावर की हैं, पावर के जस्ट पीछे रीसेट है, पावर के बाजू में हमारा पावर LED है और पावर LED के जस्ट पीछे रीसेट के बाजू में हमारा हार्ड डिस्क LED का कनेक्शन है। तो आपको इन कनेक्शनों को इसी प्रकार से सेट करना है। आप देख सकते हैं हमारे पूरा कनेक्शन हो गए हैं। अब हम इन केबलों को अच्छे तरीके से यहाँ पे क्लिप वगैरह कर देंगे ताकि कोई भी केबल हमारे जो भी हमारा CPU fan है उनमें जा कर के ना फंसे, नहीं तो हमारे CPU fan भी ब्रेक हो जाएगा। तो दोस्तों बस ये छोटी छोटी सी सावधानियों को ध्यान में रख करके आप अपने घर पे ही PC को रेडी कर सकते हैं। अब हम एक बार इस PC को ऑन करके देखते हैं। आप वीडियो में बने रहें दोस्तों, और वीडियो पसंद आई हो दोस्तों या कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, और कुछ भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट करके डाउट मेरे से क्लियर कर सकते हैं। तो कैसी लगी दोस्तों ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये हमारा PC on हो चुका है, आप देख सकते हैं। और इसमें विंडो डालने की मैं वीडियो नेक्स्ट वीडियो बना करके डालूंगा। इसका बायोस पूरा उसमें समझाऊंगा मैं, बायोस कैसा क्या होता है, ड्राइवर CD से ड्राइवर कैसे इंस्टॉल करते हैं, सारी चीज़ वीडियोस में आगे आने वाली वीडियोस में बनाने वाला हूं। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।